मूक्षदाइनी पतित पावनी मागंगा के तट के किनारी बसा कनोश शहर राजा हर्शुवर्धन की रासधानी रहा है कनोश अपने गौर्वशाली इतिहास के लिए देश भर में जाना जाता है वहीं दुनिया भर में कनोश अपने इत्र की खुश्बू के लिए प्रख्यात है कहा जाता है कि कनोश में इत्र नालियू में बहता है इत्र की खुश्बू के लिए मशूर इस शहर को इत्र की रासधानी भी कहा जाता है कनोश में इत्र बनाने का काम करीब सत्रवीं शताब्दी से खुता चला रहा है यह पद्दती जो प्रुरानी चलिया रही है उसी ट्रडिशनल पद्दती से आज भी कन्रोज का हित्र बनाया जाता है और जो उसका सोंधापन होता है जो उसकी एक बेसिक के कहना चाहिए प्रापर्टीज हैं वो उसकी उसमें इंटेक्ट बनी रहे हैं जानकार बताते हैं कि इत्र बनाने का तरीका फारस के कारिगरों से मिला था इत्र को लेकर एक कहावत प्रचलत है कि सत्रुई शताबदी में मुगल समराट जहांगीर की बेगम नूर जहां जिस कुंड में सनान करती थी उसमें गुलाब की पंखडियों को तोड़ कर डाला जाता था नूर जहां ने एक बाद देखा कि गुलाब की पंखडियां पानी में तेल छोड रही हैं जिसके बाद गुलाब के पूलों से सुगंधत तेल निकालने की कवायद शुरू की गई जिसके बाद जहां गीज ने सुगंध निकालने के लिए शूत को बढ़ावा दिया आज भी इत्र के कार खानों में आस्वन विधी से तांबी के बड़े बड़े डेंगो में इत्र तयार किया जाता है खेतों से तोड़कर लाए गए फूलों को भट्टियों पर लगे विशालकाय तांबे के भवकों या फिर डेग में डाला जाता है फूल डालने के बाद इन भवकों के मुह पर धक्कन रखकर मिट्टी से कसकर सील कर दिया जाता है ये सब प्रक्रिया होने के बाद भट्टियों में आग लगा दी जाती है कई घंटों तक आग सुलगानी के बाद भवकों से निकलने वाली भाब को एक दूसरे बर्तन में एकत रखिया जाता है जिसको बाद में सुगंधित एत्र में तबदील कर दिया जाता है कनोश में मिट्टी से भी सुगंध निकाली जाती है यहां के कुमहार एक विशेश प्रकार की मिट्टी जिसे चिक का मिट्टी बोला चाता है उससे लोई बना कर पकाते हैं जिसके बाद कुमहार इत्र व्यापारियों को पकी हुई मिट्टी की लोई को बेश देते हैं इत्र के कारखानों में पहुँशने के बाद तांबे के बर्तनों में मिट्टी को पकाया जाता है इसके बाद मिट्टी से निकलने वाली सौन्थी खुश्बू को बेस ओईल के साथ मिलाकर इत्र बनाया जाता है जिसका इसेमाल गुटका व तंबाकू में किया जाता है कन्नोश में जहां एक और सबसे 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 इत्र तयार किया जाता है वहीं यहां पर दुनिया का सबसे महंगा इत्र भी बनाया जाता है यह इत्र असम की विशेश लकडी आसमा कीर से बनाया जाता है इस इत्र के एक ग्राम की कीमत पांच हजार रुपए तक है वहीं कुछ इत्र के जानकार बताते हैं कि अधरोध की बाजार में कीमत पचास लाख रुपए प्रती किलो तक होती है कनोश में सुगंधत तेल की कीमत 25 रुपए से लेकर लाखों रुपए तक की होती है ब्यूरो रिपोर्ट ETV भारत